हे फैमिली, आज मुलाकात एक वीडियो के साथ। आज मैं बनाने जा रही हूँ tomato ketchup. ये हम सब की फेवरेट है। इसकी यूज़ की तो बात ही ना करें तो अच्छा है, क्योंकि हम हर चीज़ में इसे यूज़ कर लेते हैं। और इसे बनाना भी बहुत आसान है। इसकी जो ingredeints है बड़ी आसान से हमारे घर पे अवेलेबल रहता है। तो फिर देर किस बात की, है ना? तो इसे देखने के लिए मेरे साथ बने रहिए। मैं रश्मि स्वागत करती हूँ आपको अपनी यूट्यूब चैनल states flavor पर। अगर वीडियो हेल्पफुल लगा प्लीज़ रेसिपी को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये मज़ेदार रेसिपी। Tomato ketchup बनाने के लिए मैं यहाँ पे एक किलो टमाटर लेके रखी हूँ, जो ये देसी टमाटर है और आप देख सकते हैं ये बिल्कुल लाल लाल और पकी हुई है। ट्राई करना थोड़ा सा पकी हुई टमाटर लेने के लिए, क्योंकि कच्चा टमाटर में केचप अच्छा नहीं बनता है। तो ये देख सकते हैं टमाटर कितनी स्मूथ लग रहा है। बाकी क्या चीज़ चाहिए वो भी थोड़ा सा देख लेते हैं। एक किलो टमाटर के लिए मैं यहाँ पे 120 ग्राम शक्कर लेके रखी हूँ। ये तीन चम्मच मैं vinegar ली हूँ। Vinegar बहुत ज़रूरी है केचप में, ये चीज़ को बहुत टाइम तक स्टोर करने में हेल्प करता है। और ये एक चम्मच garam masala है, ये एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च है, ये एक आधी चम्मच में नमक लिया है ज़रा सा। यही चीज़ हमें रिक्वायर है। केचप बनाने के लिए सबसे पहले हमें टमाटर को उबलना है, लेकिन उससे पहले हमें टमाटर को पीसेस में कट करेंगे। इसकी जो ऊपरी हिस्सा है ना, उसे हमें कट करके फेंकना है। ये देखिए, तो अब मैं तो एक टमाटर को चार पीस में कट कर लिया है। आपकी मर्ज़ी, आप कैसे भी कट करें, लेकिन कट थोड़ा कर ले तो अच्छा है, जल्दी भी बॉयल हो जाएगा और प्योरी बनाना भी आसान होगा। तो इस तरह से मैंने सारे टमाटर को पीसेस में कट कर रही हूँ। फिर उसके बाद हम प्रेशर कुकर में उसकी सीटी लगाएंगे। सारी टमाटर को मैं कुकर के अंदर रख दिया है। अभी देख सकते हैं मैं आधे ग्लास से भी कम डालूंगी पानी इसमें और हाई फ्लेम पे तीन से चार सीटी लेके आऊँगी। और जब तक सीटी ना जाए तब तक प्रेशर कुकर की लीड ओपन ना करें। तो ये देखिए मैंने लीड बंद कर दिया, फिर सीटी आने देते हैं। ये देखिए मैंने जैसे आपको कहा था चार सीटी लाना है, तो ये चार सीटी मेरा उसमें आ ही गया है। तो मैं अभी गैस की जो फ्लेम है उसे मैं अभी ऑफ़ कर दूँगी। मैं चेक कर रही हूँ सीटी पूरा खाली हो गया है, सीटी जा चुका है। अब ओपन करते हैं। टमाटर अच्छे से पक गया है। मैं इसको अभी ग्राइंडिंग कर लेती हूँ प्योरी के लिए, फिर ग्राइंडिंग के बाद आपसे मिलती हूँ। ये देखिए टमाटर की एक अच्छे से प्यूरी मैंने बना दिया है। अब हमें इसे छन्नी में छन के इसे बीज जो है टमाटर की छिलका वो सारे निकाल देंगे, जो रॉफेज है, ताकि एक स्मूदी टेक्सचर मिल सके। आप देखे होंगे केचप हमारी कैसे मिलता है मार्केट में, तो इसके लिए हमें एक छन्नी चाहिए। तो फिर मैं उसको दिखाती हूँ उसको कैसी छन्नी से निकालेंगे। एक छन्नी लेना है, एक बाउल के ऊपर रखना है और छन्नी के ऊपर हम टमाटो प्यूरी डालेंगे। ये जो टमाटर जब मैंने बॉयल की थी ना, उसकी जो पानी था उसकी ब्लेंडिंग करने से पहले थोड़ा सा पानी आधे ग्लास करीब मैंने ग्लास में निकाल दिया था, ताकि हमें कहीं ज़रूरत पड़े, क्योंकि एक्स्ट्रा पानी ऐड करने से अच्छा है कि वो टमाटर की पानी ही हम यूज़ करें। मैं दिखाऊंगी आगे वो। तो एक स्पून की हेल्प से आप इसे चलाते रहें ताकि जो हमारी टमाटर की जो प्योरी है वो आराम से निकल जाए, जो रॉफेज है वो भी आराम से साइड हो जाए। तो ये देखिए मैं कुछ इस तरह से इसको चला रही हूँ। थोड़ा सा हम इसे चलाएंगे, देखना सारी चीज़ निकल जाएगा।
ये देखिए किस तरह से टमाटर की छिलके और बीज निकल आया। जिस पानी की बात कर रही थी ना, अब थोड़ा सा मैं इसमें यूज़ करूँगी, क्योंकि टमाटर की रस थोड़ा सा लगा है इसलिए। तो ये देखिए अब वापस थोड़ा सा चम्मच के ज़रिया से घिसेंगे ताकि वो पानी निकल आए आराम से। ये देखिए अब जो ये रॉफेज चीज़ है, इस चीज़ को मैं डिस्कार्ड कर लेती हूँ। अब देख पा रहे होंगे ये जो टमाटर की प्योरे है कितनी स्मूदी लग रही है। अब हम इसे गैस में पकाएंगे उसकी क्वांटिटी कम होने तक। तो फिर चले देर किस बात की, इसको बनाते हैं। मैंने गैस पर पैन रख दिया है, ये गर्म भी है, आप देख पा रहे होंगे। तो अब मैं इसमें टमाटर की जो प्योरे है उसको डालूँगी। ये देखिए मैं पूरी तरह से हमें डाल देना है। उसको गैस की फ्लेम मीडियम पे रखते हुए इसको चार से पाँच मिनट तक पकने छोड़ देते हैं। पाँच मिनट के बाद देख सकते हैं टमाटर की कलर कितनी अच्छे से निखर के आ रही है, है ना। इसकी थिकनेस भी देख सकते हैं, क्वांटिटी भी कम होने लग गया है। अब हम इसमें शक्कर को डाल देते हैं। शक्कर मैं थोड़ा सा बचा रही हूँ, अगर टमाटर की मीठा कम लग रहा है तो डाल देंगे, नहीं तो बस हो जाएगा इसमें से। तो अभी बाकी थोड़ा सा नमक डाल देते हैं और ये जो गरम मसाले लिए थे और जो लाल मिर्च पाउडर, ये सारे को अच्छे से मिला देंगे। इसके साथ साथ हमें vinegar को भी डाल देना है। तो vinegar को भी मैं डाल देती हूँ और गैस की फ्लेम मीडियम पे रखते हुए इसको 10 से 15 मिनट तक मुझे पकाना है। ध्यान रहे बीच बीच में आपको चलाते रहना है, वरना टमाटर जो है नीचे से लग जाएगा, जलने लग जाएगा फिर। तो चलाते रहे उसको। पंद्रह मिनट के बाद आप देख सकते हैं टमाटर की क्वांटिटी कितनी लेस होने लग गया है और तो और ये बहुत ठीक भी दिख रहा है और इसकी खुशबू भी बढ़िया अच्छी आ रहा है। बस और पाँच मिनट या सात मिनट, पाँच से सात मिनट तक मीडियम टू हाई फ्लेम पे थोड़ा सा पकाएंगे, लेकिन बीच बीच में हम चलाते रहेंगे। पाँच मिनट के बाद आप खुद देख सकते हैं ये कितनी गाढ़ी बन गई है और क्वांटिटी भी इसका बिल्कुल कम होने लग गया है। तो अभी मैं गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर दूंगी और थोड़ी देर ना दस पंद्रह मिनट उसको थोड़ा सा ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं, फिर उसका प्लेटिंग करेंगे। आज की हमारी ये tomato ketchup बन के बिल्कुल तैयार है। लग रही है ना बिल्कुल मार्केट जैसा कलर। थोड़ा और कलर चाहिए तो आप थोड़ा सा बीट रूट डाल सकते हैं, क्योंकि बीट रूट बहुत कलर छोड़ता है। कोई फूड कलर डालने से ज़्यादा बेहतर है कि बीट रूट ही डाल दें। आप इसे स्टोर कर सकते हैं एक एयर टाइट कंटेनर से। फ्रीज़ में रखना है आपको इसको और ये लंबे टाइम तक जाएगा, लाइक डेढ़ महीना से ज़्यादा तक ये रुक सकता है। तो उसकी टेस्ट भी बिल्कुल मार्केट जैसा आपको फील होने वाला है। आप देख सकते हैं इसकी ठंडा होने के बाद उसकी कंसिस्टेंसी कितनी गाढ़ी हो गया है। तो गाइस इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर आज की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ रेसिपी को लाइक सर और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बिल्कुल मत भूलिए। बेल आइकन को हिट करके ऑल पे सिलेक्ट कर ले ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सकें। फिर मिलते हैं दोस्तों एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thank you.